आज इस वीडियो में हम बात करेंगे sandbox के बारे में और sandbox को लेके एक बहुत बड़ी अपडेट हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले sandbox के बारे में आपको बता देते हैं। जिन लोगों को नहीं पता, Metaverse की कैटेगरी का sandbox आप तरह एक तरह से लीडर कह सकते हो। वैसे तो बहुत सारे कॉइन्स हैं Metaverse की कैटेगरी के, एक्सी इन्फिनिटी है, इंजन है, डिसेंट्रलैंड है, लेकिन sandbox और डिसेंट्रलैंड आप साथ साथ रख सकते हो, क्योंकि sandbox जितना टच करेगा, जितना ऊपर जाएगा, उसके साथ साथ डिसेंट्रलैंड भी जाएगा। ये दो कॉइन्स ऐसे कॉइन्स हैं जो लॉन्ग टर्म के कॉइन है Metaverse की कैटेगरी के अंदर। और हमने देखा पिछले जो है कुछ टाइम में, हमने पहले भी अपडेट दिया था कि sandbox को लेके एक वार्नर म्यूजिक ग्रुप की जो है पार्टनरशिप हुई थी। उस पार्टनरशिप के बाद sandbox के अंदर इतनी बेहतरीन जो है रैली हमको देखने को मिली थी और दो सौ तीस रुपए से लेके सीधा पहुंच गया था ये कॉइन 300 तक। जी हाँ, 300 तक रैली दिखा दी थी दो सौ तीस रुपए से लेके। अभी ये जो है 340 के करीब जो है ट्रेड कर रहा है इस टाइम पे और काफी अच्छी रैली दिखा चुका है। क्रैश के अंदर 230 पे पहुंच गया था, हाई इसका 500 600 के करीब है। और Metaverse जैसे ही अनाउंस हुआ, Metaverse के कॉइन्स ने जैसे ही बूम करना शुरू किया, डिसेंट्रलैंड और sandbox की रैली बहुत जबरदस्त थी। उसमें उस टाइम जो Metaverse का सीजन था ना, बहुत ही जबरदस्त था और ये Metaverse का सीजन फिर से आ सकता है और sandbox फिर से जो है रैली हमको दिखा सकता है। थोड़ा लॉन्ग टर्म का कॉइन है, अगर आप लेना चाहते हैं, अभी थोड़ा डिप में आपको मिल रहा है क्योंकि मार्केट थोड़ा सा नीचे आया दो से तीन परसेंट और अभी 338 पे इसके प्राइस जो है ट्रेड कर रहे हैं। ऑल टाइम हाई 500 600 का है, अपने ऑल टाइम हाई से काफी नीचे मिल रहा है। और अगर आप देखेंगे गुच्ची, गुच्ची के बारे में आपने जरूर सुना होगा, एक बहुत बड़ा ब्रांड है, हम पहले भी बात कर चुके हैं, बहुत सारे ब्रांड्स Metaverse के अंदर एंट्री ले चुके हैं, चाहे वो नाइकी हो चाहे वो एडिडास हो। अब यहाँ पे गुच्ची ने भी लैंड्स को परचेज किया है sandbox के अंदर। जी हाँ, sandbox का जो Metaverse है उसके अंदर लैंड्स को परचेज किया है। एक तरह से गुच्ची ने जो एंट्री है वो Metaverse के अंदर ले लिया है और ये जो एंट्री है कहीं ना कहीं, ये जो पार्टनरशिप है, ये जो चीज़ हुई है, ये भी कहीं ना कहीं sandbox को आगे लेके जा सकती है। और जिस तरह बड़ी बड़ी कंपनीज के साथ कोलैबोरेशन हो रहा है और जैसे जैसे Metaverse डेवलप होगा, बहुत सारी कंपनीज जो है कनेक्ट होती जाएंगी Metaverse के साथ। जैसे हमने फ्यूचर के बारे में बात की थी, अगर आपने वो वीडियो वॉच नहीं किया तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वो वीडियो वॉच जरूर कर लेना। लेकिन Metaverse की कैटेगरी के अंदर sandbox एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है फ्यूचर में। और 2023 आते तक आते आते मतलब 2022 का एंड आते आते ये कॉइन दस डॉलर बीस डॉलर को भी रीच कर सकता है एक दो साल के अंदर। इतना पोटेंशियल sandbox के अंदर हमको दिखता है और काफी अच्छा वॉल्यूम sandbox के अंदर आता भी है अगर आप देखेंगे, और काफी अच्छा जो है इंक्रीज कॉइन लेता रहता है। अगर आप देखेंगे 230 से लेके 300 की रैली हमको दिखाई। तो गुच्ची की जो एंट्री हुई है sandbox के मेटावर्स के अंदर, ये इसको कितना आगे लेके जाती है, कितना पुश करती है sandbox को, ये देखने वाली बात होगी। और जैसे ही और कोई अपडेट आएगा sandbox को लेके हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। हम टेलीग्राम पे जो है सभी जो है अपडेट आपको करते रहते हैं। अगर आपने Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको ज्वाइन जरूर कर लेना। तो यही एक सबसे बड़ी अपडेट थी sandbox को लेके, और sandbox पे भी जो है आप नज़र रख सकते हैं क्योंकि मेटावर्स की कैटेगरी का काफ़ी अच्छा कॉइन, थोड़ा लॉन्ग टर्म का लेके चलेंगे तो काफ़ी अच्छे रिजल्ट sandbox हमको दिखा सकता है। आगे जो अपडेट रहेगी आपके साथ शेयर करते रहेंगे। किसी भी क्रिप्टो के अंदर या sandbox के अंदर इन्वेस्ट करने से पहले खुद से रिसर्च कर लेना, वो बेहद ज़रूरी है। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।